नमस्कार मित्रों, मैं स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Study with Ritesh पर। इस इंपॉर्टेंट सेशन में आप जानेंगे BCECE Exam 2024 के रिगार्डिंग वो जानकारियां जो रहने वाली है खास आपके Exam Preparation से रिलेटेड। तो एग्जामिनेशन Preparation से रिलेटेड जो सारी टिप्स हैं, tricks है, जो toppers इस्तेमाल करते हैं और अच्छा नंबर गेन करते हैं, वो सभी मैं आपको इस इंपॉर्टेंट सेशन में बताने वाला हूं। चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहला जो चीज आपको जानना और समझना है वो है Exam Pattern. Exam Pattern के विषय में कहीं ना कहीं आपको ऑलरेडी जानकारी है, हमारे प्रीवियस वीडियो को आपने देख रखा होगा, सारी जानकारी होगी। फिर भी चलिए इस चीज को एक बार रिवाइज कर लेते हैं सारी चीजों को। आप अलग-अलग ग्रुप से होंगे, जैसे कुछ स्टूडेंट PCM ग्रुप से होंगे, कुछ स्टूडेंट PCB ग्रुप से होंगे, कुछ बच्चे Agriculture वाले भी होंगे, ठीक है। तो अपने अपने ग्रुप के अकॉर्डिंग आपके कुछ सब्जेक्ट्स हैं, जैसे फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, मैथमेटिक्स है और Agriculture है। ये कहीं ना कहीं आप सभी भली भांति परिचित हैं और जानते हैं, ठीक है। आपने अपने एप्लीकेशन फॉर्म में जिस जिस सब्जेक्ट का अपने ट्वेल्थ के कोर्स के अनुसार आपने इसका चयन किया होगा और वही एग्जाम कहीं ना कहीं आपको देने हैं, उन्हीं सब्जेक्ट्स के आपको एग्जाम देने हैं, ठीक है। ये अब सभी को पता है कि आपके सब्जेक्ट्स कौन से हैं। आपने जैसा एप्लीकेशन फॉर्म में सब्जेक्ट्स दिए होंगे उन्हीं के एग्जाम में आपको अपीयर होने का मौका मिलेगा, ठीक है। अब समझने वाली बात यहाँ यह है कि हर एक सब्जेक्ट के कितने क्वेश्चंस होने वाले हैं। हर एक सब्जेक्ट से 100 क्वेश्चन पूछे जाने हैं। कितने क्वेश्चन पूछे जाने हैं? 100 क्वेश्चन होने वाले हैं आपके फिजिक्स के, 100 क्वेश्चन होने वाले केमिस्ट्री के, बायोलॉजी के, मैथमेटिक्स के और Agriculture के, ठीक है। अब आप कहेंगे कि सर मेरा तो बायोलॉजी का नहीं है, मेरा तो मैथ का नहीं है, मेरा तो Agriculture का नहीं है, तो जिस भी सब्जेक्ट का है उसके लिए आपके 100 क्वेश्चंस होने वाले हैं, ये स्पष्ट है। अब हर क्वेश्चन के कितने मार्क्स मिल रहे हैं आपको भाई? हर क्वेश्चन के आपको 4 मार्क्स मिलने जा रहे हैं। हर क्वेश्चन के आपको प्लस 4 मार्क्स मिलने जा रहे हैं। तो इस प्रकार से कितने मार्क्स हो गए? इस प्रकार से आप देखेंगे 100 इंटू 4 यानी कि 400 टोटल मार्क्स हो गए। फुल मार्क्स कितना हो गया? 400। ये आपके फुल मार्क्स हो गए। अब बात करते हैं निगेटिव मार्किंग के। निगेटिव मार्किंग कितना है? माइनस वन, यानी अगर आप 4 गलती करते हो तो आपका एक सही आंसर खत्म हो जाएगा। या फिर दूसरे शब्दों में समझें कि अगर आपने एक गलती की तो आपका एक, एक नंबर कट जाएगा। सिंपल सा रूल है, एक गलती एक नंबर माइनस हो जाएगा आपके सही वाले में से, ठीक है। यानी आपके पास सही स्कोर जितना भी होगा मार्क्स, आपके सही में से माइनस वन कर दिया जाएगा। ये पेनाल्टी माइनस वन की लगने वाली है, निगेटिव मार्किंग रहेगा। इसलिए एक्यूरेसी का ध्यान देते हुए उन्हीं क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना चाहिए आपको जिसको आप जानते हो, समझते हो, जिसको लेकर आप बिल्कुल आश्वस्त हो कि ये सही है, उसी क्वेश्चन को ऑप्ट करना सही रहता है। चलिए, तो आपका डाउट होगा कि सर फिर किस तरह से हम आगे बढ़ पाएंगे, समझ पाएंगे। मतलब अगर हमारा क्वेश्चन 100 है और 100 में से मुझे सिर्फ 40 आते हैं तो फिर क्या करेंगे?
अब उसके लिए देखिए, अभी आपके पास एक महीने का समय है, इस एक महीने में आप प्रैक्टिस करके अपनी एक्यूरेसी को बढ़ा सकते हैं। एक्यूरेसी कैसे बढ़ाना है उसके रिलेटेड सारे टिप्स आपको इस सेशन में मिलने जाने वाली है, ठीक है। अब दूसरी बात है जो समझने वाली कि हर एक सेशन आपका, हर एक एग्जाम का सेशन एक बार कंटिन्यूअस नहीं होने वाला है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि एक साथ ही फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ या ये फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी की एक साथ आप पेपर बैठ के देने वाले हो, ऐसा नहीं होने जा रहा है। फिर कैसा होने जा रहा है, हर एक सेशन का आपके 90 मिनट का आपको टाइम मिलने वाला है। जनरली ये सेशन प्रारंभ होगा सुबह 9 बजे से साढ़े दस बजे तक चलेगा, फिर साढ़े दस बजे के बीच में आधे घंटे का टाइम मिलेगा, फिर 11 बजे से चलेगा साढ़े बारह बजे तक और फिर आधे घंटे का टाइम मिलेगा, फिर अगला सेशन होगा 1 बजे से लेकर ढाई बजे तक। तो आपके 3 सेशन एक दिन में होते हैं, ठीक है। चौथा सेशन भी होगा अकॉर्डिंगली अगर आपका 4 सब्जेक्ट है तो, ठीक है। इस प्रकार से आपके सेशंस होने वाले हैं एग्जामिनेशन में। यानी एग्जामिनेशन की प्रक्रिया क्या रहने वाली है कि आपको डेढ़ डेढ़ घंटे का सेशन होगा एक एग्जाम का, यानी आपको कुल 90 मिनट में 100 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। सिंपल सा तरीका है, क्या है भाई, 90 मिनट में 100 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। रही बात कट ऑफ की, मिनिमम जो क्वालिफाइंग कट ऑफ होता है जनरल कैटेगरी के लिए वह रहता है 50%, ठीक है, वह रहता है 50%। चलिए अगले नेक्स्ट स्लाइड पे इस चीज को अच्छे से समझते हैं। जनरल कट ऑफ कितना रहता है भाई, 50% रहता है। मतलब अगर आपके पर सब्जेक्ट में 100 क्वेश्चन है, पर सब्जेक्ट में 100 क्वेश्चन है, तो कम से कम 50 आपको आने चाहिए, यानी 100 आउट ऑफ 50 आपके क्वेश्चन सही होने चाहिए, ठीक है। तो 50% मार्क्स लाने, यानी 400 नंबर का अगर एग्जाम हो रहा है तो 400 में मिनिमम 200 लाना अनिवार्य है, तब आप आगे बढ़ सकते हो। ये बात समझ में आनी चाहिए। अब बात कहेंगे सर कि क्या इससे कट ऑफ क्लियर होगा? जी नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग नंबर है आपका 50%, अलग-अलग कैटेगरी में 45% भी, किसी कैटेगरी को 40% भी मिलता है, बट हम कैटेगरी वाइज नहीं जाएंगे, हमें जनरल कट ऑफ को देखना है। आपको जनरल कट ऑफ क्लियर करने की ही कोशिश करनी चाहिए। आप कैटेगरी रैंक के भरोसे कृपया एग्जाम में ना बैठें। कैटेगरी रैंक आपको फेवरेट कॉलेज या फिर फेवरेट कोर्स नहीं दिलाने जा रहा है, ठीक है। जनरल कट ऑफ क्लियर करिएगा, आसानी से आप कोई कोर्स प्राप्त कर सकते हैं। अब आपका डाउट होगा कि सर कट ऑफ कितना देना चाहिए। कोशिश रहनी चाहिए कि 60 से 70%, ठीक है, 60 से 70% आप क्वेश्चन सही करके आओ। अगर 60 से 70% या इससे ज्यादा भी अगर आप लाते हो एग्जाम में तो आप एक सेफ स्कोर में रहोगे, आप आसानी से कट ऑफ क्लियर कर लोगे, ठीक है। अब डाउट होगा आपका कि सर कट ऑफ क्लियर kaise kare, मेरी तैयारी उस लेवल की नहीं है।
मैं बेसिकली जब क्वेश्चन करता हूं तो मैं 40 से 50% ही सही कर पाता हूं, ठीक है। जैसा एक बार फिर से मैं इस चीज को आपको याद दिलाना चाहता हूं कि हर सब्जेक्ट का अपना अपना कट ऑफ होगा, हर सब्जेक्ट का अपना अपना कट ऑफ होगा, ये आपको ध्यान में लेके चलना है। अपना मेंटल टारगेट रखना है कि हर सेशन में कम से कम 60 से 70%, 60% भी मैं टारगेट आपको क्यों दूं भाई, मैं कहूंगा कि 70% प्लस आपको मार्क्स के लिए प्रयास करना है, ठीक है। हर सेशन में कम से कम 70% से ज्यादा क्वेश्चन आपको ऑप्ट करने चाहिए, यानी आपको 100 में से सिर्फ 70 सही क्वेश्चन चूज करने हैं। 30 क्वेश्चन को आप पहले छांट दो, जैसे एग्जाम हॉल में बैठे हो उन क्वेश्चन को छांट दो कि ये मुझे नहीं करने हैं, ये मुझे नहीं आते हैं, उन क्वेश्चन को छांट दो। अब ये जो नंबर है वो 30 से ऊपर नहीं जाना चाहिए, प्रयास रहो कि ये 20 या 30 के रेंज में ये नंबर हो कि मुझे ये क्वेश्चन नहीं आते हैं। ये कब होगा? जब अच्छी प्रैक्टिस होगी, अच्छी प्रैक्टिस होगी तब जाके आप एग्जाम में अच्छे से परफॉर्म कर पाओगे, ठीक है। ये कहीं ना कहीं आपके डाउट क्लियर होंगे। हाँ चलिए अब Exam Preparation Tips दे देते हैं जो कहीं ना कहीं रैंक को बूस्ट करने में हेल्प करने वाली है, ठीक है। सबसे पहला टिप 1 है मेक समराइज नोट्स। देखिए आपको पकड़ना है एनसीईआरटी, क्या पकड़ना है भाई? एनसीईआरटी, ठीक है। एनसीईआरटी आप उठाते हो, मान लो कोई चैप्टर है, सॉरी फॉर दैट क्योंकि रेड कलर बेटर रहेगा। चलिए मान लो आपने एनसीईआरटी उठाया, ठीक है, आपको एनसीईआरटी बुक उठाना है, उस एनसीईआरटी बुक से कंटेंट्स निकालने हैं। कंटेंट्स में क्या होता है भाई? चैप्टर के नेम्स रहते हैं, ठीक है, क्या रहता है? चैप्टर के नेम रहते हैं। तो चैप्टर के नेम्स आप निकाल लो और उसका नोट्स बनाओ। कैसे नोट्स बनाना है? सपोज दैट कि मैं मोशन चैप्टर पढ़ रहा हूं, ठीक है, मोशन चैप्टर लिख दिया, नोट्स इस प्रकार से बनाने हैं, ठीक है। मैंने लिख दिया मोशन चैप्टर। अब मोशन के विषय में मैं क्या जानता हूं मुझे लिख देना है, मतलब खुद से पढ़ लो, सीख लो, टॉपिक रिवाइज कर लो, कॉन्सेप्ट सीख लिए, इसके बाद आपको समराइज नोट्स बनाने हैं। ये आपके एग्जाम में रिवीजन में बहुत काम करने वाला है, ठीक है। मैं मोशन चैप्टर के बारे में क्या जानता हूं, ठीक है, नंबर 1। नंबर 2, इसको कैसे, मोशन कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, पॉइंट। अब मोशन कितने प्रकार के हैं, मोशन का पहला प्रकार ये है, मोशन का दूसरा प्रकार ये है। इस प्रकार से नोट लिख लो, छोटे छोटे वन लाइनर नोट्स लिखने हैं, ज्यादा लंबा नहीं बनाना है इसे, एक या दो लाइन में उस बात को कह देना है। मोशन कितने प्रकार के होते हैं, अब उसके प्रकारों के विषय में, यानी समराइज एक दो लाइन का ही बात आपको लिखना है, ज्यादा नहीं लिखना है। कितने टॉपिक हैं एक चैप्टर में, कितने टॉपिक है उसकी लिस्ट आपको लिख लेना है। पहले फर्स्ट पेज पे क्या लिखना है, कंटेंट्स बना लेने हैं कि इस चैप्टर में कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, ठीक है, और उस हर टॉपिक का बारे में एक से दो लाइन लिखना है कम से कम, ठीक है। ये हो गए समराइज नोट्स।
दूसरी point, create flow chart. Flow chart या फिर माइंड मैप जिसे कहते हैं। फ्लो चार्ट, माइंड मैप किस तरह यूज किया जाता है, जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया मोशन चैप्टर का, ठीक है। अब मोशन चैप्टर में हमने क्या बात कर ली भाई, मोशन कितने प्रकार के होते हैं ये बात कर लिया। फिर इसी के पॉइंट्स में हम बात कर लेंगे, क्या बात कर लेंगे, लॉज ऑफ मोशन, ठीक है। Laws of motion, laws of motion कितने हैं भाई, तीन हैं। तीनों के बारे में हम एक एक पॉइंट लिख लेंगे छोटा छोटा, ठीक है। तो इस प्रकार से माइंड मैप आपको हर एक टॉपिक का बनाना है। ये सारे के सारे आपके साइंस के क्वेश्चन हैं, ठीक है, वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, ठीक है। मैथमेटिक्स में आपको फॉर्मूलाज के आपको बनाने चाहिए फ्लो चार्ट, थ्योरी के फ्लो चार्ट बनाने चाहिए, ठीक है। या फिर न्यूमेरिकल्स हैं फिजिक्स के, तो उसके लिए भी आप यही टेक्निक यूज कर सकते हो कि कौन कौन सा टॉपिक है, कौन कौन सा थ्योरी है, कौन सा लॉ है, ठीक है, कौन सा डेरिवेटिव है। इसके फ्लो चार्ट मार्केट में भी बहुत अवेलेबल है, इसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। बहुत सारे बुक्स में ऑलरेडी फ्लो चार्ट मिल जाते हैं। ऑनलाइन रिसोर्सेज का भी यूज करके आप हर चैप्टर के फ्लो चार्ट गूगल पे सर्च करना कि हाँ इस चैप्टर का फ्लो चार्ट आपको मिल जाएगा, उसे प्रिंट करके आप रख सकते हो। चलो ये पॉइंट कहीं ना कहीं भी आप समझ गए होंगे कैसे यूज करना है। अब प्रैक्टिस सॉल्व पीवाईक्यू क्वेश्चन, ये क्यों अंतिम महीने में ये सबसे ज्यादा कारगर होगा? अंतिम महीने में सबसे ज्यादा कारगर ये होगा कि आप अरिहंत पब्लिकेशन या किसी अन्य पब्लिकेशन जिसमें सॉल्व्ड पीवाईक्यू क्वेश्चन बहुत अच्छी संख्या में दिए गए हो, ठीक है, उसका आपको क्या करना है, इस्तेमाल करना है और इस्तेमाल करके आप अच्छे तरीके से उसे प्रैक्टिस करना है। किस प्रकार प्रैक्टिस करना है, पहले चैप्टर पढ़ लिया मैंने, कॉन्सेप्ट सीख लिया, अब उस चैप्टर के कैसे कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, बस रीडिंग करना है, थ्रोअली रीडिंग करना है, ठीक है। यानी मैं अगर मोशन चैप्टर पढ़ता हूं, मैंने एग्जांपल लिया मोशन चैप्टर का, चलो इसी को समझाते हैं। मोशन चैप्टर में मैंने पढ़ लिया लॉज ऑफ मोशन। अब लॉज ऑफ मोशन या मोशन चैप्टर से रिलेटेड कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, किस किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, मुझे बस यही देखना है और इसका सॉल्यूशन क्या है, सॉल्व कैसे किया गया है। सॉल्व्ड क्वेश्चन में आपको बहुत ज्यादा दिमाग नहीं लगाना होता है, आप कॉन्सेप्ट सीख चुके हो, कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है पीवाईक्यू, यानी इस तरह के क्वेश्चन आते हैं और इसका सॉल्यूशन है, तो आपके कॉन्सेप्ट और भी क्लियर होते जाते हैं, आपके डाउट्स और भी क्लियर होते जाते हैं। चलिए अब अगले पॉइंट पे हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, पर डे बेसिस पर जब कोई कॉन्सेप्ट सीखो उसकी प्रैक्टिस रेगुलर बेसिस पे होनी चाहिए। एक महीना है, एक महीने का यूटिलाइज करके आप बहुत अच्छा नंबर गेन कर सकते हो। अब बारी है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट की, और ये जो रेगुलर करेगा, बिलीव मी, एग्जाम में मैजिक होने वाला है। एग्जाम में मैजिक क्या होगा आपको पता है, आपका फर्स्ट पेपर 9 बजे से शुरू होता है।
ठीक है, डेढ़ घंटे चलता है, यानी दस बज के तीस मिनट पे चलता है। दूसरा पेपर कब प्रारंभ होगा भाई? दूसरा पेपर प्रारंभ होगा आपका कितने बजे? ग्यारह बजे, ठीक है, ग्यारह बजे से प्रारंभ होके कब तक खत्म होगा? यह खत्म होगा साढ़े बारह बजे, ठीक है, ये आपको कहीं ना कहीं पता होगा। फिर तीसरा पेपर कब प्रारंभ होगा? तीसरा पेपर एक बजे प्रारंभ होगा आपका, मतलब आधे आधे घंटे के ब्रेक तो सब में मिल रही है ना, तो एक बजे ये प्रारंभ होगा और ये समाप्त होगा दो बज के तीस मिनट पे। सिमिलरली आपका अन्य पेपर भी इस तरह से आप समझ सकते हो कि आपको इस तरह से दिया जाएगा, कराया जाएगा। अब टिप क्या है? सबसे बेहतरीन टिप है कि आप पर डे बेसिस पर, अब एक महीने बचे हैं, पर डे बेसिस पर आप डेढ़ घंटे फिजिक्स को दो, डेढ़ घंटे केमिस्ट्री को दो, डेढ़ घंटे बायो को दो, मैथ है तो भाई मैथ्स के लिए भी अलग से टाइम निकालो। इस प्रकार से आप समझ सकते हो, कर सकते हो। Agriculture वाले स्टूडेंट, Agriculture की जो एग्जाम होती है नेक्स्ट डे होती है, सेम डे एग्जाम नहीं होता Agriculture का, दो दिन यानी आपका होता है, Agriculture आपका नेक्स्ट डे होगा। तो एक दिन में ही आपके फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, बायोलॉजी के और मैथ्स के पेपर होते हैं। तो जिस जिस टाइमिंग पर आपके एग्जाम होते हैं उस टाइमिंग पर आपको पेन पेपर लेकर एग्जैक्टली सैंपल पेपर उठाना है फिजिक्स का और आपको सौ क्वेश्चन सॉल्व करने हैं नब्बे मिनट में। हाँ, यूज करना है ओएमआर सीट का, ओएमआर सीट आपको बिल्कुल यूज करना है, तो ताकि इससे क्या होगा, अब इसके फायदे समझ लो। आप बैठोगे, बैठने का एक आदत बन जाएगा, नब्बे मिनट में सौ क्वेश्चन करने की आदत बन जाएंगे कि हाँ नब्बे मिनट में मैं सौ क्वेश्चन कर पा रहा हूं या नहीं कर पा रहा हूं। एक्यूरेसी बढ़ जाएगी आपकी, एक्यूरेसी बढ़ेगा। देखो अगर आप बहुत सारे पीवाईक्यू क्वेश्चन के सॉल्व प्रैक्टिस करते हो तो कहीं ना कहीं वो आपके यादाश्त में चले जाते हैं, और इस प्रकार से जब क्रॉस चेक करके तुम बैठ के आप लोग सभी कहीं ना कहीं क्वेश्चंस के सेट लगाते हो, पर डे एक एक सेट एक एक सब्जेक्ट का लगाते हो, तो आपके दिमाग में वो क्वेश्चन बैठ जाने वाला है। इतने ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करके जाओ कि आपको क्वेश्चन रटना भी ना पड़े, देखना भी ना पड़े, जैसे आप समझते हो क्वेश्चन को, पढ़ते हो, आपको पता है इसका आंसर ये होगा। इतने प्रैक्टिस करके जाओ, क्योंकि निगेटिव मार्किंग है डियर स्टूडेंट्स, आपको पेनल्टी लग जाएगा अगर आप गलत करके आते हो। तो एक्यूरेसी इस लेवल पे बना के जाओ कि गलती की कोई गुंजाइश ना हो। इस प्रकार से आप अच्छा रैंक ला सकते हो, अच्छे मार्क्स ला सकते हो, अपने चॉइस के कोर्सेज को ऑप्ट कर सकते हो, ठीक है। I hope कि वो सारी इंफॉर्मेशन जो कहीं ना कहीं आपको मदद करने वाली है मैं इस सेशन में दे चुका हूं। फिर भी अगर आपके कोई डाउट से रह जाते हैं या फिर आपकी कोई चॉइस है कि सर इस टॉपिक पे आप वीडियो बनाइए अगला, इस टॉपिक पे एक डेडिकेटेड सेशन रखिए, तो प्लीज कमेंट करिए। जिस चीज का कमेंट ज्यादा आएगा, जिस सेशन का कमेंट ज्यादा आएगा, अगले सेशन बिल्कुल उसी सेशन के होने वाले हैं, ठीक है, उसी टॉपिक पर अगला सेशन होगा। तो मिलते हैं अगले सेशन में। अगर ये सेशन पसंद आया है तो पहले ही बता दिए, लाइक कर दो भाई।
अपने मित्रों तक इसे शेयर करिए और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, किस बात की देरी है। मिलते हैं अगले इंपॉर्टेंट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।